Hi everyone, welcome back to a new video. और अभी आप मेरा स्वेटर नोट कर रहे होंगे कि लास्ट दो वीडियो में भी ये स्वेटर था, इस वीडियो में भी ये स्वेटर है, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड है तो ये स्वेटर मेरा चेंज करने का मन नहीं है कि बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है चेंज करने में, तो इसी के ऊपर मैं लेयरिंग कर रही हूँ, क्योंकि एक ही दिन बैठ के मैं ये सारी वीडियो शूट कर रही हूँ। संडे को, कल मंडे है, ऑफिस जाना है और बीच में वीक में मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलता वीडियो शूट करने का, तो जितनी वीडियो शूट होती है वो सैटरडे या संडे होती है। कल सैटरडे था तो सैटरडे पूरा दिन सिस्टर्स के साथ ऐसे ही आउटिंग और गपशप में निकल गया, कुछ नहीं किया मैंने। और आज संडे है, आज मैं फ्री थी तो आज मैं ये दो तीन वीडियो एक के बाद एक शूट कर रही हूँ, जिससे कि आराम से मैं वीक में इनको एडिट करके आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो है 25 must have products every girl need in her hand bag. तो इससे पहले मैंने आप सबके साथ शेयर किया था कि what is in my bag, what is in my travel bag, and एक वीडियो मुझे आप सबके साथ शूट करनी थी what is in my beach bag, वो शायद मैं आप सबके साथ शेयर नहीं की। अभी जो मैं नेक्स्ट वेकेशन पे जाऊंगी वहाँ वो भी शेयर करूँगी। तो आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो है कि हमें अपने ऑफिस हैंडबैग में या एक जो भी हैंडबैग कैरी करते हैं आप ऑफिस जाने के लिए, या जनरली जब भी आप बाहर निकलते हैं जो भी एक हैंडबैग हम कैरी करते हैं, तो उस हैंडबैग में हमें क्या-क्या प्रोडक्ट अपने कैरी करने चाहिए। जैसे मैं अगर अपने हैंडबैग की बात करूं तो मैं ये tote bag अपना यूज करती हूँ। ये मैंने शॉर्ट वीडियो में आप सबके साथ शेयर किया था कि मैंने अमेज़न से लिया है और काफ़ी अच्छा चल रहा है, बहुत सारा सामान इसमें आ जाता है, बहुत स्पेसियस है, इसमें थ्री कंपार्टमेंट है। अगर आपने नहीं देखा तो वो शॉर्ट वीडियो आप एक बार जाके चेकआउट कर लीजिएगा, उसमें मैंने इस बैग की सारी डिटेल्स दी हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और ये सारे प्रोडक्ट मैं अपने हैंडबैग में कैरी करती हूँ और मुझे लगता है कि हर गर्ल्स को, हर वीमेन को ये अपने बैग में ज़रूर कैरी करनी चाहिए, कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है और हम सभी के बहुत ही काम आने वाले प्रोडक्ट है। सो विदाउट एनी डिले चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फर्स्ट जो प्रोडक्ट है वो जो मैं आपको हर स्किन केयर में हमेशा आप लोगों को सजेस्ट करती हूँ वो है सनस्क्रीन। सनस्क्रीन जनरली क्या होता है कि गर्ल्स क्या करती हैं कि एक बार ही अगर या तो सनस्क्रीन अप्लाई नहीं करती, या अप्लाई कर लिया, एक बार अप्लाई किया और then घर से निकल गए। बट सनस्क्रीन को रीअप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है। थ्री टू फोर आवर्स के बाद आप सनस्क्रीन ज़रूर रीअप्लाई कीजिए, ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट दो बार तो ज़रूर आप अप्लाई कीजिए। तो मैं अपने हैंडबैग में सनस्क्रीन ज़रूर रखती हूँ। इसको हल्का सा अप्लाई कर लेती हूँ। ये मैटी सनस्क्रीन आपने जो भी मेकअप किया है हल्का सा ये है कि ऑयली ऑयली आपका फेस होगा, ज़्यादा नहीं, बहुत ही हल्का सा लगेगा तो वो चलता है, उसको मैं कॉम्पैक्ट से सेट कर लेती हूँ। तो आपके हैंडबैग में ज़रूर एक सनस्क्रीन होना चाहिए। सेकंड जो प्रोडक्ट है वो होना चाहिए कॉम्पैक्ट। जैसे मैंने बताया था कि जब आप सनस्क्रीन अप्लाई करते हैं तो हल्का सा कॉम्पैक्ट से उसको सेट कर लीजिए, तो आपका आईज और लिप्स का मेकअप ऐसे ही रहता है। आप सनस्क्रीन अप्लाई करते हैं, नेक पे हल्का सा कॉम्पैक्ट लगा लीजिए तो बिल्कुल ओके ओके हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
थर्ड जो प्रोडक्ट है, थर्ड प्रोडक्ट है काजल, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि काजल शाम तक आते आते या तो आपका हल्का सा स्मज हो जाता है या हल्का सा फेड हो जाता है, आपको शाम को कहीं जाना है तो आप जब काजल और लिपस्टिक लगा लेते हैं, एक टचअप दे लेते हैं, हल्का सा कॉम्पैक्ट लगाया, लिपस्टिक लगाए, देन काजल लगाए और आप बिल्कुल रेडी टू गो, मतलब एक बिल्कुल एक प्रेजेंटेबल सा लुक हो जाता है। और नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है, नेक्स्ट है एक लिपस्टिक, मतलब ये मेकअप के सामान है जो मुझे लगता है कि होना चाहिए, एक कॉम्पैक्ट, एक काजल, एक लिपस्टिक। तो लिपस्टिक ये जो है, जो मैंने पहले भी आपको बताई थी, ये मेरे हैंडबैग में हमेशा होती है, जीरो नाइन मोनालिसा, बहुत प्यारा शेड है। सेकंड जो, सेकंड नहीं सॉरी, नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है, नेक्स्ट प्रोडक्ट है लिप बाम। अगर मैं नाइन टू फाइव की बात करूँ तो मैं with S P F lip balm apply करती हूँ। ये तो मेरे पास हमेशा होता है, बहुत बार इसको मैं रिपर्चेज़ करती हूँ। और अगर इवनिंग में मुझे अप्लाई करना है तो मैं ये डव का आजकल यूज़ कर रही हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है, नेक्स्ट प्रोडक्ट है कुछ हेयर टाइज, उसमें आप स्क्रंचीज रख सकते हैं या कलरफुल कुछ रबड़ बैंड रख सकते हैं। जैसे मैं तीन चार रखती हूँ, ज़्यादा स्पेस तो आपके बैग का इसमें ज़्यादा नहीं है। एक स्क्रंची मैं रख लेती हूँ क्योंकि मुझे फोल्ड करके कुछ बन टाइप कुछ बनाना है तो उससे ये काफ़ी अच्छे से बन जाता है स्क्रंचीज से। और कुछ हेयर टाई कलरफुल, अगर ब्लैक लगानी है, पिंक या रेड, इस टाइप के दो तीन कलर आप रख सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है जो हमेशा अपने हैंडबैग में हम गर्ल्स को ज़रूर कैरी करना चाहिए वो है एक सैनिटरी पैड। जैसे ये सैनिटरी पैड मैंने सैनिटरी डिस्पोजल बैग में ही रखा हुआ है। एक डिस्पोजल बैग भी मैं अपने बैग में ज़रूर कैरी करती हूँ। ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि जब भी सैनिटरी बैग, वो सैनिटरी पैड आपको डिस्पोज करने हो तो एक सैनिटरी डिस्पोजल जो भी ये बैग्स आते हैं इनको आप परचेज़ कर लीजिए, इनमें ही डिस्पोज करना चाहिए। ये हाइजीन के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके ऑफिस के या मॉल वगैरह में आप जाते हैं, कई बार मैं देखती हूँ कि गर्ल्स उनको ऐसी थ्रो कर देती हैं। और दूसरा, जब कोई जाता है वॉशरूम यूज करने, कोई भी वीमेन या गर्ल कोई भी जाता है तो वो बहुत ख़राब लगता है। मतलब मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती कि वो ऐसे कभी भी आपको डिस्पोज नहीं करना चाहिए, एक डिस्पोजल बैग में ही डिस्पोज करना चाहिए। बिल्कुल भी कॉस्टली नहीं आते ये। आई थिंक मैंने हंड्रेड हंड्रेड या हंड्रेड फिफ्टी के दो मुझे मिले थे, बाय वन गेट वन का ऑफर था और ये अभी तक चल रहे हैं। और एक मैंने अपने पास इस टाइप से रखा हुआ है कि किसी कलीग को या मेरी किसी फ्रेंड को ज़रूरत पड़ी है, मुझे धुलागिरी से मिला था, वहाँ पे सैनिटरी बैग था एक, मैंने ये रखा हुआ है। और इसी डिस्पोजल बैग में मैं ये पैड भी आ, इस टाइप से कैरी करती हूँ, रख देती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आ, मुझे या हम लोग जो अपने बैग में कैरी करते हैं हम लोगों को ही ज़रूरत पड़े, ये हमारी कलीग्स को, फ्रेंड्स को, किसी को भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये हैंड बैग में आप ज़रूर कैरी कीजिए। अगर आप टैम्पून वगैरह यूज़ करती हैं तो वो आप कैरी कर सकती हैं कि जो भी आप यूज़ करती हैं। और नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है हैंड सैनिटाइज़र। हैंड सैनिटाइज़र मैं हमेशा आप लोगों को प्रेफर करती हूँ, चाहे आपका शॉपिंग बैग है, आपका एयरपोर्ट बैग है, आपका ट्रैवल बैग है या आपका हैंड बैग है, किसी भी बैग में एक सैनिटाइज़र आप ज़रूर यूज कीजिए, मतलब ये होना ही चाहिए, मुझे ऐसे लगता है। और नेक्स्ट है एक मिनी परफ्यूम। मिनी परफ्यूम में आजकल मैं ये वाली यू आर लवली he use कर रही हूँ। ये मुझे कितनी बार बताऊँगी मैं आप लोगों को, मुझे बहुत अच्छी लगती है।
और कुछ होने चाहिए आपके पास सेफ्टी पिन। जैसे मैं तीन चार सेफ्टी पिन रखती हूँ, दो मैं बड़े रखती हूँ इस टाइप से और दो इसमें मैं छोटे लगा लेती हूँ। कई बार ऐसा होता है कि आपके फुटवेयर में कुछ फुटवेयर की जो स्टेप्स होती हैं वो निकल आती है, या कभी आपका अनफॉर्चुनेटली आपका आउटफिट में कोई दिक्कत हो जाए, तो ये बड़े काम की चीज़ है, ये हमेशा हैंडबैग में होना चाहिए। नेक्स्ट है एक हैंड क्रीम। हैंड क्रीम तो मुझे लगता है कि पता नहीं मैं कब से कब से हैंड क्रीम तो मेरे बैग में हमेशा, सर्दी हो गर्मी हो, हमेशा होती ही है। क्योंकि अगर आपके हैंड्स रफ है ना, वो मुझे लगता है कि आपकी पर्सनैलिटी में सबसे ख़राब लगते हैं। आप कितने भी अच्छे दिख रहे हो, कितना भी अच्छा आपने मेकअप किया हो, कितने भी अच्छे आपके हेयर्स हो, आउटफिट्स हो, बट अगर आपके हैंड्स ड्राई हैं, रफ हैं, तो पूरी पर्सनैलिटी ख़राब कर देते हैं। तो एक हैंड क्रीम ज़रूर हैंडबैग में होनी चाहिए। नेक्स्ट है मोबाइल का चार्जर। अभी इसका अडोप्टर नहीं है, अडोप्टर के लिए मैंने अपनी वो स्मार्ट वॉच चार्जिंग पे लगाई है, तो अडोप्टर वहाँ लगा हुआ है, तो ये ज़रूर होना चाहिए। क्योंकि अगर फ़ोन बंद हो जाता है ना तो सबसे बड़ी आफत आती है अगर आपका फ़ोन बंद हो गया, क्योंकि घर से अगर फ़ोन आ गया, आपका फ़ोन स्विच ऑफ है, तो घर वाले इतना पैनिक कर जाते हैं, या कोई अर्जेंट कॉल आनी हो तो चार्जर हमेशा होना चाहिए। साथ में अगर आपका हैंडबैग है, आप कैरी कर सकते हैं, तो एक पावर बैंक आप ज़रूर कैरी कीजिए। मैं अपने हैंडबैग में पावर बैंक रखती हूँ क्योंकि मेरे मोबाइल की ना बैटरी बहुत जल्दी चली जाती है। अगर मैं गाड़ी में हूँ तो इतना ज़रूरत नहीं पड़ती कि डेली मैं ऑफिस से घर, घर से ऑफिस जा रही हूँ, क्योंकि गाड़ी में चार्ज हो जाता है, ऑफिस में चार्ज हो जाता है। बट अगर ऐसा है कि मैं कहीं शॉपिंग करने के लिए जा रही हूँ या गाड़ी से नहीं हूँ, मेट्रो से हूँ, या मुझे एक होता है ना कि पब्लिक कन्वेंस लेना है, ऐसा वैसे बहुत कम होता है, तो मैं अपना एक पोर्टेबल चार्जर ज़रूर कैरी करती हूँ। क्योंकि कई बार होता है ना कि आप स्ट्रीट शॉपिंग के लिए गए हैं और मोबाइल चार्ज नहीं हो पाता, स्विच ऑफ हो गया, थोड़ा सा लेट हो गया, तो घर वाले बहुत पैनिक कर जाते हैं। तो ये ज़रूर रखिए जब आप ऐसे कहीं जा रहे हैं। और नेक्स्ट है हैंड फ्री। हैंड फ्री बड़े काम की चीज़ है, बड़े काम की चीज़ है। मतलब जब आप बोर हो रहे हो या किसी की फालतू की चटर पटर ना सुननी हो तो अपने कानों में लगाइए, अच्छे अच्छे गाने सुनिए और बिल्कुल मूड अपना ओके कीजिए। और नेक्स्ट जो है वो है एक छोटा सा नेल कटर। नेल कटर हमेशा बैग में होना चाहिए। ये मेरे ट्रैवल बैग में भी होता है, मतलब जब भी मेरा एयरपोर्ट बैग है या मैं ट्रैवल कर रही हूँ तो ज़रूर होता है। क्योंकि मेरे नेल्स के साथ ना क्या प्रॉब्लम है कि मेरा नेल्स ना कहीं साइड से अगर उखड़ गया, जबकि मेरे नेल्स मैं बड़े नहीं रखती, आप देख रहे हो नेल्स मैं हमेशा अपने छोटे ही रखती हूँ, बट फिर भी ना अगर नेल्स मेरा कहीं से साइड से उखड़ गया हल्का सा तो मुझे बहुत इरिटेट करता है। और बड़े नेल्स हो तो उसमें तो अगर फट गया और तो वो बार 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 लगता रहेगा, तो उसको कट करने के लिए एक नेल कटर ज़रूर रखती हूँ मैं छोटे वाला। साथ में है माउथ फ्रेशनर। माउथ फ्रेशनर ज़रूर रखिए क्योंकि कई बार ना आपने कुछ खाना खाया या बहुत देर से आपने पानी नहीं पिया या मुंह बंद है, तो जब आप बोलते हो ना तो मुंह से ना बहुत गंदी गंदी वाली स्मेल आती है जो सामने वाले पे बहुत ही गंदा इंप्रेशन डालती है। तो या तो आप च्युइंगम रख सकते हैं, जैसे ऑर्बिट की शुगर फ्री आती है वो च्युइंगम रख सकते हैं, या ये रख सकते हैं, या मतलब जो आपको अच्छा लगे एज ए माउथ फ्रेशनर। कुछ लोग सौंफ वगैरह लगते हैं रखते हैं, कुछ इलायची यूज करना प्रीफर करते हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगता है एक माउथ फ्रेशनर आप अपने बैग में ज़रूर रखिए।
और पेन वगैरह, पेन बड़े काम की चीज़ है, क्योंकि कई बार होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें आप मोबाइल में नहीं कर सकते कि हर टाइम मोबाइल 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 नहीं हो पाता। मुझसे तो नहीं हो पाता कि कुछ चीज़ें नोट करनी हो कि बार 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 मैं मोबाइल में टाइप करूँ। तो उसके लिए मैं अपनी एक छोटी सी डायरी, ये वाली, ये मैंने कितने की ली थी, मैंने फिफ्टी रुपीज़ की ली थी ये डायरी। और ये पेन मेरे हैंडबैग में हमेशा होते हैं। इस वाली डायरी पे ना मैं अपने वीडियो के टॉपिक भी मेंशन करती रहती हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ इस टाइप से मेरे दिमाग में कुछ भी आता है ना तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देती हूँ, कुछ नोट करना है तो ये वाली डायरी मैं ज़रूर रखती हूँ। आप चाहें तो एक छोटी डायरी रख सकते हैं, बट एक पेन और डायरी ज़रूर आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट होना चाहिए आपका एक वॉलेट। ये वॉलेट मुझे चेंज करना है, इसको around one and half year हो गया। ये मैंने मीशो से लिया था, मैं इससे हो गई हूँ बोर। इस टाइप से आपका वॉलेट और प्लस आपके सारे कार्ड, जैसे कि आप मेरे कार्ड देखेंगे मेरे बैग में कितने ज़्यादा कार्ड हैं, आपको दिखाती हूँ। ये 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 इतने सारे कार्ड हैं मेरे पास अलग अलग ब्रांड के, मेरे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, और उसमें आप अपना आईडी कार्ड ज़रूर रखिए। अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो अपना ड्राइविंग लाइसेंस ज़रूर रखिए। और मतलब जो भी आपको लगता है मेट्रो से चलते हैं तो आपके मेट्रो कार्ड और कुछ कोइंस, वो सारे अपने एक छोटे से वॉलेट में आप रख सकते हैं। टॉयलेट सीट सैनिटाइज़र, ये मेरी आप सारी वीडियो में देखते होंगे। अगर आ, कुछ ऐसे बेसिक थिंग्स की बात आती है जो आपको अपने हैंडबैग में ज़रूर कैरी करना चाहिए, तो एक टॉयलेट सीट सैनिटाइज़र ज़रूर मेरे बैग में होता है। अभी मैं जब अपना बैग चेक कर रही थी तो उसमें मैंने चेक किया कि ये वाला मेरा फिनिश हो गया, तो ये वाला मैंने रखा है। और नेक्स्ट है वन पेयर आप इयरिंग का ज़रूर रखिए। जैसे ये वाले मैं हुप्स इयरिंग रखती हूँ, इस टाइप के मेरे पास तीन चार है जो मैंने ज्वेल्स गैलेक्सी से लिए थे, तो एक ज़रूर रखिए कि आपको शाम को कहीं जाना हो या आपके आउटफिट के साथ आपको लगता है कि एक, एक इस टाइप का इयरिंग हो जो सभी आउटफिट के साथ चला जाता है, तो हुप्स इयरिंग ऐसे है जो ऑलमोस्ट हर आउटफिट के साथ चले जाते हैं। और एक छोटा सा कोम, ये वाला कोम ना ये किसी होटल में नहीं मिलते, ये किसी होटल में था तो वही मैंने एक छोटा सा रखा हुआ है कि जैसे बाल मैंने यहाँ पे किए हैं कि हल्के से सेट करने हो या ये है ना हेयर कट मेरा ऐसा है, तो एक छोटा सा कोम आपके पास ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट ये बड़ी एक बेसिक सी चीज़ है, बट मैंने देखा है कि इसको जनरली बहुत कम गर्ल्स इसको कैरी करती हैं, वो है ये गैजेट क्लीनर। ये मैंने पहले भी आपको सजेस्ट किया था कि जैसे फ़ोन आपका बहुत ही गंदे हाथ लग जाते हैं फ़ोन पे, कुछ कर रहे हो हम उठा लेंगे स्क्रीन पे, हम ऐसे टच करते रहेंगे तो फिर उसको ऐसे लगा के हम सुनते हैं तो यहाँ यहाँ पे पिंपल्स या स्किन पे कोई भी प्रॉब्लम आपके हो जाती है। तो ये ज़रूर आप अपने हैंडबैग में रखिए, जब लगता है कि स्क्रीन गंदी हो गई तो आप साथ के साथ उसको क्लीन कर लीजिए। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। नेक्स्ट है कुछ बैंडेज। बैंडेज तो मैं हमेशा रखती हूँ, अभी भी मेरे पास कितनी बैंडेज बची हुई हैं, मतलब मैं ख़रीद लेती हूँ आठ दस, कितनी पाँच बची होंगी, हाँ ये बची हैं, ये बची हैं, क्योंकि मेरी स्किन ना बहुत ही जल्दी कहीं से भी कट जाएगी या यहाँ से क्यूटिकल्स में कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी, वो दुखने लगते हैं, तो ये ज़रूर रखती हूँ मैं हैंडबैग में, रखना भी चाहिए। और नेक्स्ट है मास्क। मास्क अब मैंडेटरी नहीं है कि पब्लिक प्लेसेस पे आप जा रहे हैं तो मास्क लगाना है, बट फिर भी बहुत काम की चीज़ है। मेरे साथ तो ये इसलिए काम आता है कि कई बार ना कि जैसे मैंने मेकअप नहीं किया हुआ, मुझे लेट हो रहा है और मैं ऑफिस ऐसे ही चली गई, हल्का सा लिपस्टिक अप्लाई किया, सनस्क्रीन के ऊपर कॉम्पैक्ट और चली गई, कोई मेकअप नहीं किया और किसी से मुझे मिलना है, और मुझे लगता है कि मतलब बिना मेकअप किए ना आप ऑफिस में उतना ज़्यादा प्रेजेंटेबल नहीं लगते, मतलब एक अच्छा सा नहीं लगता, तो मैं अपने पावर ग्लासेज और देन मास्क लगा लेती हूँ, तो पता ही नहीं लगता कि मैंने मेकअप किया है या नहीं किया है। और साथ में सन ग्लासेस, जो भी आप सन ग्लासेस लगाते हैं तो बिल्कुल मैंडेटरी है। और आपकी कीज़, आपकी हाउस की हैं, ऑफिस की हैं, वो सारी कीज़ आप हैंडबैग में ज़रूर कैरी कीजिए। और एक चीज़ है, ये मैं आपको बड़े वाला दिखा रही हूँ, ये वेट टिश्यू पेपर, वैसे ही छोटा आता है, मैंने पहले भी आपको दिखाया था कि कारा के आते हैं, टेन वाइप्स का भी आता है, बट मेरे पास अभी वो फिनिश है और शॉपिंग करने में जा नहीं पाई। ये मैं घर में रखती हूँ। ये वाला किसका है, ये लिटिल्स, ये मतलब बेबी वाइप्स है, बहुत अच्छा है, सिस्टर यूज़ करती है इसको, उसी ने मुझे सजेस्ट किया था, बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब आपको हैंड क्लीन करने हो या फेस पे कहीं, हाँ, काजल आपका लग रहा है कि ऑफिस में कई बार होता है ना कि कोई काजल आपने लगाया और हल्का सा स्मज हो गया, वो क्लीन करना हो तो बड़े काम की चीज़ है। ये छोटे साइज़ में आप हैंडबैग में ज़रूर कैरी कीजिए। टेन वाइप्स या ट्वेंटी, टेन वाइप्स और ट्वेंटी फाइव वाइप्स का आता है। तो और क्या था, बस यही थी वो सारी चीज़ें जो मुझे लगता है कि हर गर्ल्स को या हर वीमेन को अपने हैंडबैग में ज़रूर कैरी करनी चाहिए। इनमें से आपको कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको लगता है कि हाँ ये चीज़ें हैंडबैग में ज़रूर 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 होनी चाहिए, थ्री बेसिक चीज़ें जो आपको लगता है कि ज़रूर हैंडबैग में होनी चाहिए, वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.